यार Pain तो आप सभी ने कभी ना कभी फील किया होगा, मतलब दिल टूटने वाला Pain नहीं, टिश्यू टूटने वाला Pain. वैसे दिल टूटने वाला Pain के लिए तो ज़्यादातर लोग कुछ अलग ही मेडिसिन का इंतजाम कर लेता है, लेकिन इस वीडियो में हम टिश्यू टूटने से जो Pain होता है ना, उसी के बारे में बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे why painkillers are too dangerous for our health. ऐसे तो मार्केट में बहुत सारे टाइप्स के painkiller मौजूद है, लेकिन नॉर्मल कंडीशन में जिस painkiller का यूज सबसे ज़्यादा होती है वो है nsaid यानी non steroidal anti inflammatory drugs. आप जो painkiller लेते हो इसमें अगर आइबुप्रोफेन, एस्पिरिन, डाइक्लोफेनाक एटसेट्रा लिखा हुआ है तो ये भी इसी क्लास में ही आते हैं। और जो दूसरे टाइप्स का जो painkiller होती है, जो किसी भी टाइप्स का Pain को तुरंत खत्म कर सकता है, इतना ज़्यादा पावरफुल, इतना ज़्यादा इफेक्टिव और इतना ही ज़्यादा खतरनाक, यस ये बहुत ही Dangerous painkiller है, वो है ओपियोइड, जिसमें आते हैं हमारा morphine, पेथिडीन, ट्रेमाडोल जैसे खतरनाक drugs. लेकिन nsaid या फिर ओपियोइड जैसे painkiller या फिर कोई भी painkiller ले लो, ये हमारी health के लिए डेंजरस क्यों है? किसी भी painkiller को डेंजरस बनाते हैं उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, यानी ये किस तरह से हमारी बॉडी के अंदर काम करता है, और सेकंड कितने समय तक हम painkiller को यूज करते हैं। अभी किसी भी तरह से अगर हमारे टिश्यू ब्रेक होता है तो वहां से एक सिग्नल हमारे ब्रेन को ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कि टिश्यू ब्रेक हुआ है, और तब हमारे ब्रेन लाइपोप्रोटीन को स्टिमुलेट कर देता है, जिससे बनता है आर्कियोडोनिक एसिड। और इस आर्कियोडोनिक एसिड के साथ जब साइक्लोऑक्सीजनेस एंजाइम काम करता है, तब उस जगह पे जहां पर चोट लगा है वहां पर बनता है प्रोस्टाग्लैंडिन। अभी प्रोस्टाग्लैंडिन यही हार्मोन है भाई लोग, जिससे हमें Pain, फीवर और इंफ्लेमेशन फील होता है या फिर होता है। अब ये प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे लिए अच्छा भी है और बुरा भी, क्योंकि अगर प्रोस्टाग्लैंडिन इंटरनल ऑर्गन के अंदर प्रोड्यूस होता है तो ये अच्छा है, क्योंकि हम इंटरनल ऑर्गन को तो देख नहीं सकते। अभी मान लो अगर डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम होता है तो ये हमें कैसे पता चलेगा? तो ये पता चलता है उस प्रोस्टाग्लैंडिन से जो इंटरनल ऑर्गन के अंदर प्रोड्यूस होता है। और जो प्रोस्टाग्लैंडिन इंटरनल ऑर्गन के बाहर यानी जहां पर चोट लगा है वहां पर प्रोड्यूस होता है, यही ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है for pain, fever and inflammation. Pain and fever actually अच्छा है, इससे हमें पता चलता है हमारी बॉडी में कुछ प्रॉब्लम हुआ है। लेकिन ये जो बाद में ज्यादा होता है तब तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और तब जरूरत पड़ती है पेन किलर्स की।